दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार फिर से welcome है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। आज की जो ये वीडियो है ये एक प्रकार का मतलब आपके लिए एक एडवांटेज है कह सकते हैं आप लोग, क्योंकि संडे को मैं आ, वीडियो देता नहीं हूँ नॉर्मली और संडे को हम लोगों की लाइव क्विज रहती है, लेकिन इस संडे लाइव क्विज के टाइम पे कुछ अन्य काम पड़ गया, इस वजह से मैंने लाइव क्विज नहीं रखी। नेक्स्ट संडे से आपका डेली लाइव क्विज होगी, संडे संडे हर संडे को। टॉपिक मैं आपको कल बता दूंगा। उसी के साथ जो टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ भी कल मंडे से लाइव क्विज होगी लूसेंट वॉइस मैसेज के साथ साथ। तो जो भी लोग उस पर जुड़े हैं, जो नहीं जुड़े हैं, आप उस पर जुड़ जाना है टेलीग्राम ग्रुप पे। और लिंक का आपको अगर चाहिए तो चैनल के अबाउट वाले सेक्शन में जाके वहाँ आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिख जाएगा, ठीक है। पहली बात। दूसरी बात, एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, यानी इस पूरे एग्ज़ाम का शायद वो सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक हो जीएस और उत्तराखंड के अंदर, यानी जो भारत का पंचायती राज सिस्टम है और जो उत्तराखंड का पंचायती राज सिस्टम है, यानी जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस होते हैं, पीआरआईज होते हैं, उसके बारे में आपकी क्लास इसी हफ्ते आएगी। यानी भारत का पंचायती राज मेरे द्वारा पहले पढ़ाया जाएगा और वो जो पंचायती राज वाला टॉपिक है, क्योंकि आप एग्ज़ाम भी पंचायती राज का दे रहे हैं और अगर एग्ज़ाम पंचायती राज का नहीं भी होता, जनरल एग्ज़ाम भी होता, उस टॉपिक के बराबर महत्वपूर्ण टॉपिक आज तक नहीं हुआ है पूरे जीएस के सेक्शन में और उत्तराखंड के सेक्शन में। यानी सामान्य पेपरों में भी पंचायती राज से क्वेश्चन आता है, क्योंकि बहुत अपने आप में इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वो इसी हफ्ते शुरू होगा, शायद वो कल से। आप आप ये मत कहना सर आप इकोनॉमी गए थे, इकोनॉमी भी मुझे पता है इस हफ्ते इकोनॉमी की क्लास भी आएगी, चाहे कल आए या फिर फ्राइडे सैटरडे आए या थर्सडे फ्राइडे आए, कभी भी आए इकोनॉमी की क्लास भी आएगी आपके। जैसे सिलेबस में दिया है उसने भारत में गरीबी निवारण से संबंधित कार्यक्रम वगैरह, रोजगार सृजन से संबंधित कार्यक्रम, इस टाइप के टॉपिक मैंने देखे थे, वो आपके आ जाएंगे इकोनॉमी के। लेकिन पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं, चाहे वो भारत का हो या उत्तराखंड का, वो इसी हफ्ते में लाने की कोशिश करूंगा। तो उस टॉपिक को आप ज़रूर से ज़रूर देखना, उसको अच्छे से समझना होगा। तो उससे एक नंबर जीएस के अंदर पॉलिटी का वहीं से होगा, उत्तराखंड के अंदर दो क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन टोटल मिला के तीन चार क्वेश्चन उससे बनने की पूरी संभावनाएं रहती हैं, ठीक है। आज की जो क्लास है, आप लोगों के पास जो भी हिंदी की बुक होगी, यानी शायद आप लूसेंट वगैरह से पढ़ते होंगे, तो उसको अपने पास रखिए। और जो मैं ये मुहावरे और लोकोक्तियाँ हैं आपके जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है, वो उस पर आप लोग टिक कर लेना और उसको बुक से ही पढ़ना है, ठीक है। उसको इधर उधर से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, अलग से कॉपी में लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप उसको किताब से ही पढ़ना। इसी के साथ जैसे आज की वीडियो के साथ हम लोगों का ये पूरा पोर्शन आज कंप्लीट हो जाएगा, जो इस प्रकार से तीन चार क्लासेस चली है। कब से? जब से तत्सम तद्भव वाला देखा, देशज विदेशज शब्द देखे, उसके अलावा आपने अनेकार्थी एकार्थी देखा, विलोम पर्यायवाची देखा, और आज मुहावरे लोकोक्ति, यानी पिछली पांच क्लासों का जो सार है वो कम से कम पांच से छह नंबर हिंदी में देगा आपको, ठीक है। कैसे देगा देखिए, तत्सम और तद्भव मिला के एक नंबर का क्वेश्चन आएगा, या वो तत्सम से पूछेगा या तद्भव से पूछेगा, और ये सब के सब आप पे डिपेंड करता है कि आप उस बुक से किस तरीके से उसको ले रहे हैं। मैंने आपको समझा दिया उसको तैयार करने का तरीका, और हर स्टूडेंट को उस पर गौर करना चाहिए और जो भी उस पर फोकस करेगा, जो उस तरीके से उसको लेके चलेगा, इसको बहुत ज़्यादा हल्के में मत लेना इन चीज़ों को। ये मत सोचना विलोमी है, पर्यायवाची है, मुहावरे हैं, हो जाएगा हो जाएगा, मैं लाइफ कहीं बर्बाद ना हो जाए, ठीक है। देखिए एक नंबर तत्सम तद्भव, एक नंबर आपका देशज विदेशज शब्द से, एक नंबर आपका विलोम शब्द से, एक नंबर पर्यायवाची से, एक अनेकार्थी एकार्थी या वाक्यांश के लिए एक शब्द से, और एक नंबर या तो मुहावरे या तो लोकोक्ति, यानी आपका छः नंबर। यानी अब बताइए बीस नंबर की हिंदी है, छः नंबर अगर आप यहाँ से ले आते हैं तो ओनली फोर्टीन नंबर की हिंदी बचती है। फोर्टीन नंबर में से आप यहाँ व्याकरण वाला जो सेक्शन है उससे छः से सात नंबर का आएगा। हिंदी साहित्य वाला क्वेश्चन दो क्वेश्चन लगभग दो से तीन अधिकतम आएंगे, और अन्य जिसमें आपका पत्र लेखन है या हिंदी कंप्यूटिंग जनसंचार है तो वहां से मिला के चार पांच नंबर का क्वेश्चन आता है, तो तब जाके आपका टोटल बीस नंबर का बनता है। देखिए इसका वेटेज कितना ज़्यादा है, जिसने इसमें काम कर लिया उसकी बल्ले बल्ले है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ इसको हल्के में न लेते हुए इसको डेली काम करना है, दो दो तीन तीन विलोम शब्द डेली पढ़ने हैं। जो आपके पास किताब है हिंदी व्याकरण, जो मैंने वीडियो में बताया वो तो करना ही करना है, उसके अलावा जो आपके पास किताब है उसके अर्थ समझिए, कहना क्या चाहता है इसको समझिए, तो आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब बताइए बाई चांस यहाँ छः के छः ले आए, भगवान करे ऐसा हो जाए, तो कितना हल्का है बताओ। फोर्टीन मार्क्स में कैसे भी किसी न किसी तरीके से नौ नंबर तो ले ही आओगे यार। तो बताओ फिफ्टीन नंबर, फिफ्टीन या फिफ्टीन प्लस मैंने आपसे हिंदी में स्कोर मांगा है, आप इतना यहाँ कर जाते हैं तो बाकी आपका काम बहुत आसानी से, बहुत हल्के तरीके से आपकी चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है। तो इसको लाइटली मत लेना, इसको डेली फोकस करना। पुरानी जो वीडियो बता रखी मैंने विलोम वगैरह की, इस पर जरूर आप लोग ध्यान देना, ठीक है। तो आप लोगों ने बुक पकड़ी होगी, सबसे पहले आप लोग निकाल लीजिए लोकोक्तियाँ। क्या निकालोगे? लोकोक्तियाँ। आखिर लोकोक्तियाँ होती क्या है वो हम लोगों ने देखना है। तो देखिए मैं आपको लोकोक्ति कराता हूँ, इसके अंदर मैंने कुछ महत्वपूर्ण लोकोक्ति आपकी सेलेक्ट की है, उसी से आपको काम करना है और वहां से आपका काम बन जाएगा, ठीक है। देखिए पूरा लिखाऊंगा नहीं मैं आपको, आपको इसी में से काम करना है, ठीक है। लोकोक्तियां टिक लगा लेना पहले। लोकोक्तियां मतलब जो लोगों में जो उक्तियां प्रसिद्ध होती हैं, यानी जो लोग होते हैं उनके बीच जो चीज़ें चलती हैं, जो कहावतें वगैरह होती हैं, उन्हीं को लोकोक्ति कहते हैं। लोगों के बीच प्रचलित जो उक्तियां होती हैं उनको लोकोक्ति कहते हैं। अब पेपर में यहाँ से जो क्वेश्चन आता है या कोई लोकोक्ति दी होगी उसका अर्थ पूछेगा, तो आप लोग अपने पास बुक रखिए, उसमें देख लीजिए। ल्यूसेंट अगर आपके पास है तो अच्छी बात है। लोकोक्ति में पहला देखना, अशरफी की लूट और कोयले पर छाप, यानी आप ये मान के चलिए, या तो आप लिखूंगा तो नहीं क्योंकि बहुत टाइम चला जाएगा, ये तो मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ। आप या तो उसको टिक कर लीजिए अपनी किताब में जो है, या मेरे साथ सुनते सुनते लिख लीजिए जिसको नहीं आता है, ठीक है। थोड़ा मेहनत लगेगी। पहला है अशरफी की लूट और कोयले पर छाप, अपनी किताब में आप लोग नोट कर लेना, ठीक है। अशरफी की लूट और कोयले पर छाप, इसका अर्थ क्या था? मूल्यवान वस्तु को नष्ट कर तथा तुच्छ को संजोना, यानी आप अशरफी जैसी चीज को आप नहीं पूछ रहे हैं, कोयले पे आपका ध्यान है, यानी कहने का मतलब जो कीमती चीजें हैं उसकी ओर ध्यान न देके आप हल्की चीज को लेके आ रहे हैं, यानी उस पर ध्यान दे रहे हैं, ठीक है। पहला ये आपने टिक लगाना है लोकोक्ति के अंदर। दूसरा लगाना है आपने आगे नाथ ना पीछे पगहा। क्या लगाना है? आगे नाथ न पीछे पगहा। बुक में मिल जाएगा, नहीं मिलता है तो लिख लो। इसका अर्थ होता है अपना कोई न होना, घर का अकेला होना, यानी जो इंसान घर का अकेला होता है, जिसके आगे पीछे कोई नहीं होता, उसको बोलते हैं आगे नाथ ना पीछे पगहा, ठीक है। नेक्स्ट सुनना आप लोग, ऊंट बहे और गधा पूछे कितना पानी, यानी ऊंट तो बह रहा है और गधा पूछ रहा है कि कितने पानी में बह रहा है। तो इसका अर्थ है जहां बड़ों का ठिकाना नहीं वहां छोटों का क्या कहना, ठीक है। यानी जहां बड़े होते हैं उनका ही ठिकाना नहीं है तो छोटों का क्या कहना। यानी इसका अर्थ जो होता है अपने आप में जो लोकोक्ति है वो क्या है, ऊंट बहे और गधा पूछे कितना पानी, यानी इसका अर्थ क्या है, जहां बड़ों का ठिकाना नहीं वहां छोटों का क्या कहना, ठीक। नेक्स्ट देखिए, एक मियान में दो तलवार नहीं होती, यानी एक मियान जो होती है उसमें दो तलवार नहीं, इसका अर्थ होता है एक स्थान पर दो उग्र विचार नहीं होते हैं, दो एग्रेसिव थॉट वाले ए, एक ही स्थान पर नहीं हो सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, ओछे की प्रीत बालू की भीत, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ओछे की यानी जो ओछा आदमी है, नीचा नीचा आदमी है, जो किसी काम का नहीं है, जो उठा मतलब उतावलापन करता है, यानी ओछे की प्रीत बालू की भीत, बालू मतलब जो रेत होता है उसकी भीत मतलब दीवार। अब बालू से अगर आप दीवार बनाओगे तो बताओ कितनी देर वो टिकेगी, तो वो तो ढह जाएगी ना। तो इसका क्या अर्थ होता है, मतलब नीचों का प्रेम जो होता है, नीच का जो प्रेम होता है वो क्षणिक होता है, यानी क्षण भर के लिए होता है, कुछ ही समय के लिए होता है, यानी ओछे की प्रीत बालू की भीत। नेक्स्ट सुनना, काबुल में क्या गधे नहीं होते, अपने बुक में टिक लगाते रहना, ठीक है। काबुल में क्या गधे नहीं होते, यानी अच्छे और बुरे सभी जगह होते हैं। इसका अर्थ क्या होता है, अच्छे और बुरे सभी जगह होते हैं। पेपर में पूछता ही ऐसे है, काबुल में गधे नहीं होते का अर्थ क्या है, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है। नेक्स्ट सुनो, गधे कटहल मतलब गाछे कटहल ओठे तेल, गाछे कटहल ओछे तेल, इसका मतलब क्या है, काम होने से पहले ही फल पाने की इच्छा रखना, ठीक है। यानी काम हुआ नहीं है, पहले ही सोच रहे हो कि फल पालेंगे, तो इसका मतलब जो होता है, जो अपने आप में लोकोक्ति है, गाछे कटहल ओठे ओठे तेल, काम होने से पहले ही फल पाने की इच्छा रखना। नेक्स्ट आपने टिक मारना है, घड़ी में घर जले नौ घड़ी भद्रा। नेक्स्ट में टिक मारना है आपको, सब बुक में आपकी लूसेंट बुक में मिल जाएगा। घड़ी में घर जले नौ घड़ी घड़ी भद्रा, इसका मतलब क्या होता है, हानि के समय सुअवसर और कुअवसर पर ध्यान नहीं देते हैं। जब आपको लॉस हो रहा होता है तो मतलब जो लॉस है उसके समय क्या सही है क्या गलत है उस पर ध्यान नहीं दिया जाता है। नेक्स्ट देखना, चूहे घर में दंड पेलते हैं, यानी इसका मतलब है अभाव ही अभाव, यानी घर में कुछ है ही नहीं, सब कुछ खत्म है, यानी कमी ही कमी है। चूहे घर में दंड पेलते हैं, यानी चूहों का वहां क्या हो रहा है, राज हो रहा है। इसका अर्थ होता है अभाव ही अभाव। नेक्स्ट देखना, ठठेरे ठठेरे बदलोस, यानी इसका मतलब होता है चालाक को चालाक से काम पड़ना, यानी ठठेरे ठठेरे बदलौस, यानी बदलौस का मतलब क्या होता है, ठटेरे ठटेरे बदलौस का चालाक को चालाक से ही काम पड़ता है। नेक्स्ट सुनना, तीन कन्नौजिया तेरह चूल्हा, तीन कन्नौजिया तेरह चूल्हा, जितने आदमी उतने विचार, यानी तीन कन्नौज के आदमी मिल जाएंगे तो उतने विचार रख देंगे, ठीक है। तीन कन्नौजिया तेरह चूल्हे का अर्थ है जितने आदमी उतने विचार। नेक्स्ट देखना, तन पर नहीं लत्ता पान खाए अलबत्ता, तन पर नहीं लत्ता पान खाए अलबत्ता, उसको टिक लगाना सेखी बघारना, ठीक है, यानी फालतू की डीक मारना, यानी कुछ है तो नहीं लेकिन इधर उधर की बहुत ज़्यादा फेंकना कह सकते हो, ठीक है। तन पर नहीं लत्ता पान खाए अलबत्ता, यानी इसका अर्थ होता है सेखी बघारना, इसको इंपॉर्टेंट भी करना, सेखी बघारना, ये सेखी बघारना, ठीक है, इसको लिखना, तन पर नहीं लत्ता पान खाए अलबत्ता। नेक्स्ट आपका आता है दमड़ी की बुलबुल नौ टका दलाली, ठीक है, क्या लिखोगे, दमड़ी की बुलबुल नौ टका दलाली, इसका मतलब है काम साधारण खर्च अधिक। पूरा सुन लेना, दमड़ी की बुलबुल नौ टका दलाली, इसका अर्थ है काम साधारण खर्च अधिक। नेक्स्ट आता है दाल भात में मूसल चंद, इसका मतलब होता है बेकार दखल देना, ठीक है, दाल भात में मूसल चंद का अर्थ होता है बेकार का दखल देना। नेक्स्ट है नक्कार खाने में तूती की आवाज, इसका मतलब होता है सुनवाई न होना, इसको भी इंपॉर्टेंट करना, नक्कार खाने में तूती की आवाज का अर्थ होता है सुनवाई न होना। नेक्स्ट है नौ नकद न तेरह उधार, इसका क्या मतलब होता है, अधिक उधार की अपेक्षा थोड़ा लाभ ही सही, यानी अगर आप अधिक उधार की अपेक्षा थोड़ा लाभ क्या होता है, अच्छा होता है, तो इसका मतलब होता है नौ नकद न तेरह उधार का सीधे सीधा अर्थ है अधिक उधार की अपेक्षा थोड़ा लाभ सही। नेक्स्ट देखना, नीम हकीम खतरे जान, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसका होता है अयोग्य से हानि, यानी जो योग्य इंसान नहीं होता उसको उससे हानि होती है, इसको क्या बोलते हैं, नीम हकीम खतरे जान। अगला देखना, बिल्ली के भाग्य से छींक टूटा, बिल्ली के भाग्य से छींक टूटा, इसका मतलब क्या होता है, संयोग अच्छा होना, ठीक है, एक अच्छा अवसर यानी एक अच्छा संयोग। नेक्स्ट देखना, मार मारकर हकीम बनाना, इसको टिक करना आप जबरदस्ती का आगे बढ़ाना, मार मारकर हकीम बनाने का अर्थ क्या होता है, जबरदस्ती का आगे बढ़ाना। नेक्स्ट देखो, मानो तो देव नहीं तो पत्थर, मानो तो देव नहीं तो पत्थर, इसका मतलब होता है विश्वास ही फलदायक है, ठीक है, यानी आपको चीज़ों पे विश्वास करना होगा, कहते हैं ना मानो तो देव नहीं तो पत्थर, यानी इसका मतलब है विश्वास ही करना बेहतर है, विश्वास ही क्या होता है, फलदायक होता है। अगला देखना, मंगनी के बैल के दांत नहीं देखे जाते हैं, अर्थात मुफ्त मिली चीज पर तर्क व्यर्थ नहीं किया जाता है, यानी मंगनी की जो बैल होती है उसके दांत नहीं देखे जाते हैं, इसका मतलब जो मुफ्त में आपको चीज मिलती है उस पर तर्क व्यर्थ, मतलब तर्क वगैरह नहीं करते, यानी तर्क करना उस पर व्यर्थ है, ठीक है।
अगला देखना, रोग का घर खांसी, झगड़े का घर हांसी, यानी अधिक मजाक बुरा है। यानी इसका मतलब क्या है, रोग का घर खांसी, झगड़े घर मतलब झगड़े घर हांसी, यानी अधिक मजाक करना क्या होता है अपने आप में बुरा होता है। नेक्स्ट आपने टिक मानना है लेना देना साढ़े बाईस, इसका थोड़ा सा इंपॉर्टेंट करना, इसका मतलब होता है सिर्फ मोल तोल करना, यानी सिर्फ आप मोल तोल करते हो, इसको क्या बोला जाता है लोकोक्ति में, इसका अर्थ है लेना देना साढ़े बाईस का अर्थ होता है सिर्फ मोल तोल करना। और अगला आता है हंसुए के ब्याह में खुरपे का गीत, यानी बेमौका, यानी एक ऐसे टाइम पे जो मौके पे मिले हैं, हंसुए के ब्याह में खुरपे का गीत, इसका मतलब होता है बेमौका, ठीक है। ये आपके थे सबके सब क्या लोकोक्तियाँ। इसके बाद आपको हेडिंग, मतलब हेडिंग क्या अपने बुक में मुहावरे वाला पोर्शन करना है, इतना तो आपका होगा ही होगा। देखिए क्या आते हैं मुहावरे, ठीक है। तो मुहावरे और लोकोक्ति दोनों को ये मुझे लगता है कि व्यक्तिगत तौर पे इनमें से कोई आपका आ जाएगा, लेकिन हर स्टूडेंट की कैपेसिटी अलग-अलग है, हर स्टूडेंट की समझ अलग-अलग है, तो आप लोग इसको भी तैयार किताब से करोगे उसी तरीके से जैसे विलोम और पर्यायवाची का मैंने आपको बताया किस प्रकार से आप तैयार करोगे, क्योंकि होता क्या है शब्दों के अर्थ सबको पता नहीं होते। अब कई चीज़ें बहुत हल्की होती हैं, मुझे लग रहा है तो बहुत हल्का है, सबको आता होगा, लेकिन हो सकता है किसी स्टूडेंट को नहीं आता हो और पेपर में वही आ जाए। तो आप पूरी मुहावरे और लोकोक्ति की लिस्ट देखना जो किताब आपको है, खुद पूछना खुद से कि यार इसका अर्थ मुझे आता ही नहीं आता, क्योंकि मुहावरे लोकोक्ति हम स्कूल टाइम से पढ़ते आए हैं। तो आप लोगों को जो नहीं आता होगा उसको हाईलाइट करना, जो आता होगा उसको छूना भी मत, क्योंकि छुओगे तो आपको वो सब के सब पढ़ने पड़ेंगे। तो जो नहीं आता उसको हाईलाइट कर दो, वही वो डेली डेली देखने हैं, बाकी के नहीं देखने हैं, ठीक है। अब देखो मुहावरे में पहला मुहावरा आंखों में चर्बी छाना, देखिए टिक कीजिए, आंखों में चर्बी छाना, इसका मतलब क्या होता है, सीधा सीधा घमंडी होना, ठीक है, घमंडी होना बोलते हैं आंखों में चर्बी छाना। नेक्स्ट देखना आंखें नीली पीली करना, इसका मतलब होता है नाराज होना। क्या होता है आंखें नीली पीली करने का मतलब नाराज होना, ये सब के सब मुहावरे हैं। अगला देखिए आंख का अंधा गांठ का पूरा, इसका मतलब है मूर्ख धनवान, यानी पैसा तो बहुत है उस, उसके पास, गांठ का पूरा है, लेकिन आंखों का अंधा है, उसको पता ही नहीं क्या करना है। तो आंख का अंधा गांठ का पूरा मतलब मूर्ख धनवान, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आंखों में पानी रखना, इसका मतलब होता है मुरव्वत रखना। क्या होता है? मुरव्वत रखना, इसको भी आप लोग इंपोर्टेंट करना, आंख में पानी रखना। अगला देख लीजिए आप सीधे सीधे कान काटना, इसका मतलब होता है कान काटने का बढ़कर काम करना, ठीक है। कान काटने का मतलब क्या होता है? बढ़कर काम करना। अगला देखिए काम उमेटना, काम उमे, कान उमेटना का मतलब कान, ठीक है, इसका मतलब होता है शपथ लेना। क्या होता है? शपथ यानी ओथ लेना, इसको बोला जाता है। नेक्स्ट देख लीजिए आप लोग खून सफेद हो जाना, खून सफेद का मतलब बहुत ज्यादा डर जाना, ठीक है, बहुत डर जिसको हो जाती है उसके लिए यूज होता है खून सफेद हो जाना। अगला देख लीजिए दांत कटी रोटी, इसको इंपॉर्टेंट करना है। दांत कटी रोटी का मतलब क्या होता है, एक मूर्ख धनवान के लिए, मतलब मूर्ख धनवान नहीं, मतलब गहरी दोस्ती के लिए इसको यूज किया जाता है। दांत कटी रोटी आपको इंपॉर्टेंट करना है, ठीक है। दांत कटी रोटी का मतलब क्या है, गहरी दोस्ती, इसको इंपॉर्टेंट भी रखना। अगला देखना तालू में दांत जमना। तालू होते हैं ना, अगर तालू जैसे हमारे मुंह के अंदर तालवी सुना होगा आपने, तालव्य, वहां दांत जमना का मतलब बुरे दिन आना, यानी एक प्रकार का बहुत संकट की स्थिति में होना, बुरे दिन आना, उसको बोलते हैं तालू में दांत जमना, इसको भी इंपॉर्टेंट करना। नेक्स्ट देखना नाक का बाल, इसका बोलते हैं प्रिय होना। जैसे आप लोगों ने सुना होगा ना, नाक में बाल आ रहा है यार, हमारे यहाँ कहावतें भी अब इसके पास पैसा आने वाला है, तो नाक के बाल को हर कोई पसंद करता है। नाक का बाल का मतलब है प्रिय होना। अगला देखना मुंह धो रखना। मुंह धो रखना इसका मतलब है आशा न रखना, किसी प्रकार की होप न रखना, मुंह धो के बैठा गया था यानी कि उसको उम्मीद ही नहीं है किसी प्रकार की। नेक्स्ट आप लोगों को देखना है अगिया बैताल। अगिया बैताल का मतलब होता है क्रोधी होना, यानी जो अगिया बैताल शब्द है इसके लिए किस चीज़ के लिए यूज होता है, वो क्रोधी के लिए होता है। नेक्स्ट देखना अक्ल का अजीर्ण। अक्ल का अजीर्ण इसका मतलब क्या होता है, आवश्यकता से अधिक अक्ल, यानी एक ऐसा पर्सन जिसके पास आवश्यकता से अधिक अक्ल है उसके लिए जिस शब्द का यूज आता होता है वो क्या है अपने आप में अक्ल का अजीर्ण, ठीक है। ये भी आप लोगों को क्या करना है, ध्यान रखना है। अगला देखना आप लोग अक्ल का पुतला। अक्ल का पुतला मतलब बहुत अधिक बुद्धिमान, अक्ल का पुतला है कहते हैं, इसका मतलब बहुत ज्यादा क्या है, बुद्धिमान है, ठीक है। नेक्स्ट देखना अंतर के पट खोलना। अंतर के पट खोलना मतलब विवेक से काम करना, सेंस से काम करना, अंतर के पट खोलना यानी विवेक से काम लेना। नेक्स्ट देखें अंक भरना। अंक भरना मतलब क्या होता है, लिपट लेना, ठीक है। अंक भरना मतलब होता है लिपट लेना। नेक्स्ट देखना अंकुश देखना, अंकुश देना। अंकुश मैंने कल बताया था ना, जैसे हाथी को हाँकने के लिए होता है एक लोहे का, तो उसी प्रकार से उसको अंकुश या दबाव होता है ना, तो अंकुश देना का मतलब होता है दबाव डालना यानी प्रेशर डालना। नेक्स्ट सुनना अंडे का शहजादा, ये भी आपका अपने आप में क्या है, इंपॉर्टेंट है। और अंडे का शहजादा का मतलब क्या होता है, अनुभवहीन व्यक्ति यानी नॉन एक्सपीरियंस पर्सन जो होगा उसके लिए बोलते हैं अपने आप में अंडे का शहजादा, अनुभवहीन, ठीक है। अगला देखना आग पानी का बैर यानी सहज बैर। आग और पानी का बैर का मतलब होता है सहज बैर, इसको भी आप लोगों ने इंपॉर्टेंट करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखना इंद्र का अखाड़ा। इंद्र का अखाड़ा जो मुहावरा है उसके लिए किस चीज के लिए यूज होता है, वो ऐस मौज मतलब मौज की जगह, ठीक है, जहां मौज मस्ती होती है उसके लिए किस शब्द का यूज होता है, इंद्र का अखाड़ा यानी ऐस मौज की जगह। नेक्स्ट सुनना ईंट से ईंट बजाना यानी ध्वस्त होना। ईंट से ईंट बजाओगे, दो ईंटों को टकराओगे तो आपस में क्या होगा, वो ध्वस्त होगा, ठीक है। तो ईंट से ईंट बजाना मतलब ध्वस्त होना।
अगला, एक लाठी से सबको हाँकना, यानी सब उचित न्याय करना सभी के साथ, ठीक है। एक लाठी से सबको हाँकने का मतलब होता है उचित न्याय करना। नेक्स्ट, ओस का मोती। अब ओस का मोती होता है क्षणभंगुर, यानी जो कुछ समय के लिए होता है, ठीक है। ओस कितनी देर टिकती है आप बताओ, सुबह ओस पड़ी, थोड़ी धूप आई तो ओस गायब, तो ओस का मोती मतलब क्षणभंगुर, यानी कुछ समय के लिए जो होता है उसको बोलते हैं ओस का मोती। नेक्स्ट देखना, कलई खुलना, यानी कलई खुलने का मतलब होता है भेद प्रकट होना, यानी जिसका रहस्य था, जो भेद था वो प्रकट होना, उसके लिए होता है कलई खुलना। अगला, कागजी घोड़े दौड़ाना, इसका मतलब होता है व्यर्थ की लिखा पढ़ी करना, ठीक है। कागजी घोड़े दौड़ाने का मतलब होता है व्यर्थ की लिखा पढ़ी करना। अगला देख लीजिए सीधे, कपास ओटना, यानी सांसारिक काम धंधों में लगे रहना। कपास ओटने का मतलब होता है जो सांसारिक काम धंधे हैं उस पे लगे रहना, ठीक है। अगला देख लीजिए, कोल्हू का बैल, ये इंपॉर्टेंट है अपने आप में, खूब परिश्रमी, ठीक है। आपसे भी कहता हूं अगर आपको इस एग्जाम को निकालना है तो आपको कोल्हू का बैल बनना होगा, तो इसका सीधा सीधा मतलब क्या है, खूब परिश्रमी। अगला देख लीजिए, किस खेत की मूली, यानी कहते हैं ना किस खेत की मूली है यार, यदि अधिकारहीन व्यक्ति या शक्तिहीन व्यक्ति जिसको वो अधिकार है ही नहीं या जिसके पास वो शक्ति है ही नहीं फिर भी वो उसको दर्शा रहा है, तो किस खेत की मूली इसका यूज होता है, ठीक है। अगला देखना, खेत आना, खेत आना भी इंपॉर्टेंट है, युद्ध में मारा जाना, इसको याद रखना, खेत आना मुहावरे का मतलब है युद्ध में मारा जाना। अगला आप लोग सीधे देख लीजिए, हजामत बनाना, हजामत बनाने का मतलब होता है ठगना, किसी को, किसी को झूठ बोलना, यानी हजामत बनाना उसके लिए यूज होता है। नेक्स्ट देखना, हल्दी गुड़ पिलाना, खूब मारना, हल्दी गुड़ पिलाने का मतलब होता है खूब मारना। अगला देखना, सब्ज बाग दिखाना, यानी बड़ी बड़ी आशाएं दिखाना, ये भी इंपॉर्टेंट है। सब्ज बाग दिखाना मुहावरे का जो अर्थ होता है बड़ी बड़ी आशाएं दिखाना। अगला देखना, सुबह का चिराग होना, यानी सुबह के टाइम पे चिराग, अगर रात में चिराग जलाओगे सुबह तो, तो बुझ रहा होगा, तो सीधी सीधी बात है समाप्ति पर आना, ठीक है, यानी वो एंड की कंडीशन पे पहुंच गया, यानी सुबह का चिराग होना मतलब है समाप्ति पर आना। अगला देख लीजिए, सब धान बाईस पसेरी, ये भी इंपॉर्टेंट मुहावरा है। इसका मतलब होता है सबके साथ एक समान व्यवहार, यानी इक्वालिटी अगर जहाँ जहाँ पे आप दिखाएंगे तो उसके लिए जो शब्द यूज होता है वो आता है सब धान बाईस पसेरी, ठीक है। नेक्स्ट, सेखी बघारना, यानी डीक हाँकना, यानी जो झूठ बोलता है, जो खाली की फालतू की फेंकता है, उसके लिए बोलते हैं सेखी बघारना। सेखी बघारने का मतलब होता है डींग हाँकना, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है शैतान की आंत, इसको भी इंपॉर्टेंट करना, ये होता है बहुत बड़ा, ठीक है, शैतान की आंत का मतलब होता है बहुत बड़ा। नेक्स्ट आपको देखना है रंगा सियार। रंगा सियार मुहावरा जो होता है उसके ढोंगी के लिए जो शब्द यूज होता है, जो मुहावरा यूज होता है उसको बोलते हैं रंगा सियार, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला देखना रसातल चला जाना। रसातल चला जाना मतलब एकदम नष्ट हो जाना, यानी सब कुछ समाप्त हो जाना, तो रसातल चला जाना मुहावरे का अर्थ है एकदम समाप्त होना है। अगला देखना मीन मेख करना, व्यर्थ का तर्क वितर्क करना, इसके लिए बोलते हैं व्यर्थ का तर्क करना, यानी मीन मेख करना। इंपॉर्टेंट कर देना इसको, मीन मेख करने मुहावरे का अर्थ होता है व्यर्थ का तर्क करना। अगला, भेड़िया धसान होना, देखी देख, देखा देखी करना। जैसे बोलते हैं ना यार वो तो भेड़िया धसान है, तो वो किसी न किसी की देखा देखी कर रहा है, तो भेड़िया धसान होने का अर्थ होता है अपने आप में देखा देखी करना। अगला देखना, बंदर घुड़की देना, यानी किसी को धमकाना या धमकी देने के लिए जो मुहावरा यूज होता है बंदर घुड़की देना, यानी बंदर घुड़की देने का मतलब है धमकाना, ठीक है। अगला देखना, बांसों उछलना, काफी खुश होना। बांसों उछलना मुहावरे का अर्थ होता है काफी ज्यादा क्या होता है, खुश होना। अगला देख लीजिए, बालू की भीत, पहले ही बता दिया मैंने, बालू की भीत मतलब जो शीघ्र ही नष्ट होने वाली चीज है। बालू की दीवार कितनी चलेगी बताओ, वही शीघ्र नष्ट होने वाली चीज है, ठीक है। पौ बारह होना, खूब लाभ होना, ठीक है, बारह पौ होना यानी पौ बारह होने का मतलब है खूब लाभ होना। अगला देखना इंपॉर्टेंट कर देना, नुक्ताचीनी करना। नुक्ताचीनी का मतलब होता है दोष दिखाना या आलोचना करना, इसको भी आप लोगों ने अपने उसमें हाईलाइट करना है। नुक्ताचीनी करना मतलब दोष दिखाना या आलोचना करना। अगला देखना आप लोग सीधे सीधे, धूप में बाल सफेद होना, यानी अनुभव के बिना ही बूढ़ा होना, यानी बिना अनुभव बूढ़ा होना, इसको बोलते हैं धूप में बाल सफेद होना। धूप में बाल सफेद होना मुहावरे का अर्थ है बिना अनुभव के ही क्या हो गया, बूढ़ा होना। दूज का चांद देखो, यानी कभी जैसे ईद का चांद होता है वैसे एक दूज का चांद होता है, दूज का चांद, तो उसको बोला जाता है क्या, कम दर्शन होना, ठीक है, सेम बात है, वही वाली बात है। नेक्स्ट, थाली का बैगन, जिसको सिद्धांतहीन मतलब एक प्रकार का जिसका विचार स्थिर न हो, कभी किसी विचार के साथ कभी किसी विचार के साथ, सुना होगा आपने थाली का बैगन है, तो वो एक अपने स्टेटमेंट पे नहीं टिकता, वो अलग अलग विचारों को बोलते रहता है, तो थाली का बैगन मतलब होता है जिसका विचार स्थिर न हो, ठीक है। अब लास्ट के पांच सात बच्चे हैं उनको देखना है। एक तूती बोलना लिख लीजिए, तूती बोलना मतलब प्रसिद्ध होना, जैसे कहते हैं आजकल उसकी तूती बोल रही है तो कहीं ना कहीं अपने आप में प्रसिद्ध हो रहा है, ये ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट, तारे गिनना। तारे गिनने का मतलब होता है दुर्दशा आना, जब किसी की कंडीशन खराब होती है, जब बुरी स्थिति आती है तो उसके लिए मुहावरा जो होता है वो तारे गिनना होता है, ठीक है। अगला, डेढ़ चावल की खिचड़ी पकाना, इसका मतलब होता है अलग अलग होकर काम करना, ठीक है। डेढ़ चावल की खिचड़ी पकाने का मतलब है अलग अलग होकर अपना क्या करना, काम करना। अगला देखना, ठन ठन गोपाल, इसका अर्थ होता है मूर्ख या गरीब। ठन ठन गोपाल को भी टिक कर देना, मूर्ख या गरीब, ठीक है। अगला जो आता है गुलर का फूल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले भी आया था। दुर्लभ चीज होती है जो बहुत कम दिखाई देती है, जो दुर्लभ है उसके लिए जो मुहावरा यूज होता है गुलर का फूल। एक गुलर होता है उसका फूल बहुत दुर्लभ, बहुत रेयर दिखता है, उसके लिए यूज होता है क्या, दुर्लभ चीज, ठीक है।
अगला, गज भर की छाती होना यानी उत्साहित होना, बहुत एक्साइटेड होना। गज भर की छाती होने का मतलब है उत्साहित होना, ठीक है। अगला, गोटी लाल होना यानी लाभ होना। गोटी लाल होने का मतलब है लाभ होना, प्रॉफिट होना, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है गुदड़ी का लाल। गुदड़ी का लाल भी इंपॉर्टेंट है, इसका मतलब है गरीब के घर का जो अपने आप में गुणवान होना, यानी गरीब के घर में गुणवान का होना, किसी गरीब इंसान के घर में गुणवान का होना होता है गुदड़ी का लाल, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आता है गुलर का कीड़ा। गुलर का कीड़ा होता है सीमित दायरे में भटकना, ठीक है, एक फिक्स रेंज में वो भटकता है, गुलर का कीड़ा बोलते हैं सीमित दायरे में भटकना, ठीक है। नेक्स्ट आता है चिकने घड़े पर पानी पड़ना। चिकने घड़े पर पानी पड़ने मुहावरे का अर्थ है उपदेश का कोई प्रभाव न पड़ना, यानी उस पे जो उपदेश होते हैं उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ना, यानी चिकने घड़े पर पानी पड़ना। नेक्स्ट आता है चांदी का जूता यानी रुपयों पर जोर। क्या है? रुपयों पर जोर के लिए किसका यूज किया जाता है? चांदी का, का जूता, इसका अर्थ होता है रुपयों पर जोर, ठीक है। अगला लिखो झाड़ मारना। झाड़ मारने का मतलब होता है घृणा करना। क्या होता है झाड़ मारने का अर्थ? घृणा करना, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका हथेली पर सरसों उगाना, असंभव कार्य करना। हथेली पर सरसों कैसे उगेगी बताओ, तो इसके लिए होता है असंभव कार्य करना, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है गाड़े का साथी यानी असमय का सहयोगी, यानी बुरे समय का सहयोगी, असमय का सहयोगी, जो मेन टाइम पे सहयोग ना करे, असमय पे सहयोग, समय पे तो सहयोग नहीं दिया, असमय पे सहयोग कर रहे हैं तो उसको बोलते हैं गाड़े का साथी, इसका अर्थ होता है असमय का सहयोगी। नेक्स्ट हिरन की सींग होना। हिरन की सींग होना का मतलब बहुत ज्यादा कीमती होना, ठीक है, ये भी आपको इंपोर्टेंट करना है। नेक्स्ट खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, आपकी किताब में लिखा होगा खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, इसका मतलब है क्रोधावेश में अटपटा कार्य करना, यानी जब बिल्ली को गुस्सा आता है वो कुछ अलग ही काम करने लगती है, तो खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे का मतलब है अपने आप में क्या, क्रोधावेश में अटपटा कार्य करना, यानी क्रोध में अटपटा कार्य करना, ठीक है। नेक्स्ट भगीरथ प्रयत्न यानी काफी कोशिश करना, जैसे कहते हैं ना भगीरथ प्रयत्न करने के बाद भी उसका चयन नहीं हुआ, यानी काफी कोशिश करना, ठीक। अब लास्ट के दो तीन हैं, एक है नौ दिन चले अढ़ाई केस। नौ दिन चले अढ़ाई केस, इसका मतलब है अढ़ाई कोस, ठीक है, सॉरी अढ़ाई केस नहीं अढ़ाई कोस। नौ दिन चले अढ़ाई कोस यानी सुस्ती से कार्य करना, बहुत स्लोली काम करना, लेजीनेस दिखाना, नौ दिन चले अढ़ाई कोस, ठीक है। अगला पेट में दाढ़ी। पेट में दाढ़ी होने का मतलब कम उम्र में ही अनुभव होना, यानी बहुत कम उम्र में अनुभव होना, इसके लिए जो मुहावरा यूज होता है उसको होता है पेट में दाढ़ी। अमर बेल बनाना, नेक्स्ट मुहावरा टिक कीजिए, अमर बेल बनाना यानी दृढ़तापूर्वक चिपकाना होता है, इसका अर्थ क्या होता है दृढ़तापूर्वक चिपकना, ठीक है, अमर बेल बनाना। लकीर का फकीर होना यानी जो परंपरावादी होता है, जो अपनी परंपरा के अकॉर्डिंग चलता है, उसके लिए बोलते हैं लकीर का फकीर होना, ठीक है। अगला देखना आप मिट्टी का माधो, इसका मतलब क्या है मूर्ख या बुद्धू। बुद्धू जो इंसान होता है उसके लिए यूज होता है अपने आप में मिट्टी का माधो होना, ठीक है।
अब देखिए, जूतियों में दाल बांटना, जूतियों में दाल बांटना, इसका मतलब होता है लड़ाई झगड़ा हो जाना, ठीक है। जूतियों में दाल बांटने का मतलब है लड़ाई झगड़ा हो जाना। खेत रहना, इसका मतलब है वीरगति को प्राप्त हो जाना, ये भी हमने पहले भी बताया था, खेत रहने का मतलब है वीरगति को प्राप्त हो जाना। नेक्स्ट है खरगोश के सींग निकलना या हिरन के सींग निकलना एक ही चीज है, यानी मतलब हिरन के तो कीमती होता है और खरगोश के सींग निकलना का मतलब होता है अपने आप में असंभव होना, यानी खरगोश के सींग तो होते नहीं है, उसके भी सींग निकल गए तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये असंभव कार्य हो गया। कुएं में भांग पड़ना, सभी की बुद्धि खराब होना, कुएं में भांग पड़ने का मतलब क्या है, सभी की बुद्धि खराब होना, ठीक है। अब दो बचे हैं, एक लिख लीजिए लास्ट, हंसुए के ब्याह में खुरपे का गीत, इसको भी ठीक कीजिए, हंसुए के ब्याह में खुरपे का गीत यानी असंगत बातें करना, हंसुए के ब्याह में खुरपे का गीत, इसका मतलब है असंगत बातें करना। और अंत आता है आपका चांदी का ऐनक लगाना, चांदी का ऐनक लगाना मतलब किसी न किसी प्रकार की प्रतिष्ठा बनाए रखना, चांदी का ऐनक मतलब चश्मा, ठीक है, चांदी का ऐनक लगाना मतलब किसी न किसी प्रकार की प्रतिष्ठा बनाए रखना। और नीम हकीम खतरे जान का मतलब है अल्प विद्या भयंकर, ठीक है। लास्ट लिख लीजिए, नीम हकीम खतरे जान, इसका मतलब क्या है, अल्प विद्या भयंकर, ठीक है। ये थे आपके मेन मेन मुहावरे और लोकोक्ति जो आपको टिक लगाने, ये कोई प्रॉपर रूटीन क्लास नहीं थी, ये सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा था कि आप इनको टिक लगा के इनको पढ़ के ही जाना, बाकी तरीका उसी तरीके से आपको अपनाना होगा जो आप अभी तक विलोम, पर्यायवाची और अन्य शब्दों के लिए अपना रहे हैं। जो नहीं आता उसको नोट कीजिए या उसको हाईलाइट कीजिए, जो आता है उसको देखना ही मत, खुद से पूछना कि आप इसको एग्जाम में सही कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। हो सकता है कल पंचायती राज की क्लास आए, फिर मिलता हूं आपके साथ अगले सेशन में, ध्यान रखिए, thank you.